Jalaun metro से मैं रश्मि पांडे। 36 घंटे पहले बारातियों से भरी हुई बस में टक्कर मारने वाले ट्रक ड्राइवर को आखिरकार पुलिस ने गिरफ्तार कर ही लिया। गिरफ्तार किए गए ड्राइवर के खिलाफ सुसंगत धाराओं में मुकदमा दर्ज कर कार्रवाई करते हुए जेल भेजा है तथा ट्रक सीज कर दिया गया। आपको बताते चलें कि 6 मई को देर रात एक बारातियों से भरी हुई बस में अज्ञात वाहन ने जोरदार टक्कर मारी थी, जिसमें से 5 लोगों की दर्दनाक मौत हो गई थी और एक दर्जन से अधिक लोग बुरी तरह से लहूलुहान हुए थे, जिनका उपचार राजकीय मेडिकल कॉलेज में अभी भी चल रहा है। इस खबर पर अधिक जानकारी के लिए फोन लाइन पर हमारे साथ मौजूद हैं देवेश जी। देवेश जी, क्या जानकारी मिल रही है?
इस संबंध में हमारे पास जो जानकारी है उसके मुताबिक 6 मई की देर रात को यानी 2 से 3 बजे के आसपास रात में गोपालपुरा के पहले यानी महोई गाँव के पास में देर रात एक बस दुर्घटना हुई थी, जिसमें पाँच लोगों की दर्दनाक मौत हो गई थी और पंद्रह से अधिक लोग घायल हुए थे, जिनका अभी भी मेडिकल कॉलेज में उपचार चल रहा है। इसमें से छः लोग, आधा दर्जन करीब लोग रिफर किए गए तो उनका इलाज अभी भी मेडिकल कॉलेज में चल रहा है। उस ट्रक को जो चूँकि उस समय बात ये आई थी कि अज्ञात वाहन ने टक्कर मारी, लेकिन धीरे धीरे जैसी परतें खुलती गई, पुलिस की जाँच आगे बढ़ती गई, तो ये निकल के आया कि एक ट्रक जिसने इस गाड़ी में टक्कर मारी थी, बस में टक्कर मारी थी, जो इस पूरे कारण का दोषी था। हालाँकि उसको 36 घंटे के अंदर उसको गिरफ्तार जो है उस पर कानूनी शिकंजा कसा है और क्षेत्राधिकारी माधोगढ़ उमेश पांडे ने हमसे जो जानकारी साझा की उसके मुताबिक वो ड्राइवर को हिरासत में ले लिया गया है। उसके खिलाफ सुसंगत धाराओं में मुकदमा पंजीकृत करके उसको जेल भेजा गया है। साथ ही वो ट्रक जिससे टक्कर हुई थी वो ट्रक को भी सीज कर कोतवाली में खड़ा करा लिया गया है और आगे की विधिक कार्रवाई शुरू कर दी है। इस पूरे घटनाक्रम को लेकर खुद सूबे के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने दुख जताया था और जिले के आला अधिकारियों को दिशा निर्देश भी दिया था कि घायलों के इलाज में किसी भी प्रकार की कोई कमी या कोताही न रह जाए। और इसी बात को, घटनाक्रम को लेकर मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने मृतकों को जो है सहायता राशि भी उपलब्ध कराई थी, साथ ही घायलों को भी कुछ सहायता राशि उपलब्ध कराकर उन्होंने भी जो है तत्काल जो है उचित कार्रवाई के दिशा निर्देश दिए थे। हालाँकि इस पूरे प्रकरण के बाद यानी मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के दिशा निर्देशों के बाद खुद जिलाधिकारी जालौन और अपर जिलाधिकारी जालौन वहाँ अमराइयों के साथ मौके पर पहुँचे थे, घट वहाँ जो है मेडिकल कॉलेज पहुँचे थे, घायलों से बात भी उन्होंने की थी और हर संभव मदद का भरोसा भी दिलाया था। पुलिस की रडार पर उसी समय से टीमें काम कर रही थी और अभी अभी कुछ देर पहले उस ट्रक ड्राइवर को हिरासत में लिया गया है और हिरासत में लेकर कार्रवाई करते हुए उसको जेल भेजा गया है।
सात पाँच तेईस को माधवगढ़ थाना अंतर्गत ग्राम गोपालपुरा में एक ट्रक ने बस पर टक्कर मार दी थी, जिसमें पाँच व्यक्तियों की मृत्यु हो गई और बारह लोग गंभीर रूप से घायल हो गए थे। ट्रक चालक जितेंद्र शर्मा को अंतर्गत धारा 304, 323, 427 आईपीसी में गिरफ्तार किया गया है तथा ट्रक को बरामद कर सीज कर दिया गया है।
Jalaun metro news channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएँ ताकि जालौन जनपद से जुड़ी खबर आप तक पहुँचे सबसे पहले।